प्यारे बच्चों ईवीएस या पर्यावरण अध्ययन की ऑनलाइन रेमडियल टीचिंग या दोहराई कार्यक्रम में आपका हार्दिक स्वागत है। आपने पिछली वीडियोज़ में जाना कि हमारा पहला स्कूल हमारी फैमिली होती है। सबसे पहले हम अपने फैमिली मेंबर्स यानी परिवार के सदस्यों से सीखना शुरू करते हैं। फैमिली में रिलेशंस के बारे में भी आपने पूर्ण जानकारी प्राप्त की है। तुमने जाना कि फैमिली मेंबर्स के साथ आवाज़, आँखें, बाल, चाल या कुछ आदतें मेल खा सकती हैं या मिलती जुलती हो सकती हैं। We learn many things from our family members. हम परिवार में एक दूसरे से बहुत कुछ सीखते हैं। इस वीडियो में इसी बारे में कुछ और चर्चा करेंगे। तो आप तैयार हैं? चलो फिर बात करते हैं। You also learn many things from your family. तुमने भी अपने परिवार से बहुत कुछ सीखा है। सीखा है ना? What and from whom? क्या और किससे? बच्चों, आपको बताना है आपने अपनी मदर या माता से क्या सीखा, अपने फादर, ब्रदर और अपने दादाजी से क्या-क्या सीखा। आपकी फैमिली में जितने भी फैमिली मेंबर्स हैं, आपने उनसे क्या-क्या सीखा है, आपको ये सोचना है और फिर लिखना है। Has anyone learned anything from you? क्या किसी ने तुमसे भी कुछ सीखा है? आपको ये बात भी नोट करनी है और फिर बतानी है कि क्या कोई ऐसा है जिसने आपसे कुछ सीखा हो। थिंक एंड राइट, सोचो और लिखो। बच्चों, आपको अपने बारे में सोचकर ये बातें लिखनी है। When I am sad I go to my. जब मैं दुखी होती हूँ या होता हूँ तब मैं खाली स्थान के पास जाती हूँ या जाता हूँ। तो आप सोचें कि जब आप दुखी होते हैं तो आप पापा के पास जाते हो, दादा के पास जाते हो, दादी के पास या फिर माता जी के पास या किसी और फैमिली मेंबर के पास। सोचकर अपना एक्सपीरियंस, अनुभव लिखें। When I want to know about the past I go to my.
जब मैं पुराने दिनों के बारे में जानना चाहती हूँ या जानना चाहता हूँ, तब मैं खाली स्थान के पास जाती हूँ या जाता हूँ। बच्चों, जब आपको पुराने दिनों की कोई बात जानने की इच्छा होती है तो आप किसके पास जाते हो? आप सोचकर इसका जवाब लिखें। आपको आपके पुराने दिनों की बातें कौन बताता है? दादी जी, ग्रैंड मदर या आपकी मदर या फिर आपके पापा या फिर कोई और फैमिली मेंबर? सोचो और अपना एक्सपीरियंस यहाँ लिखें। When I want to share my secrets, I go to my. जब मैं अपनी कुछ राज की बात बताना चाहती हूँ या चाहता हूँ, तब मैं खाली स्थान के पास जाती हूँ या जाता हूँ। बच्चों, आप अपनी फैमिली में अपने सीक्रेट्स किसके साथ शेयर करते हो? आपको ये लिखना है कि आप अपने सीक्रेट अपनी फैमिली में शेयर करते हो या फिर किसी फ्रेंड के साथ। सोचकर अपना एक्सपीरियंस यहाँ लिखें। When I do something wrong, I go to my. जब मुझसे कोई गलती हो जाती है तो मैं खाली स्थान के पास जाता हूँ या जाती हूँ। तो बच्चों, जब आपसे कोई गलती हो जाती है तो क्या आप उस गलती के बारे में अपने फैमिली मेम्बर्स को बताते हो या फिर उसे छिपा लेते हो? बच्चों, हमें अपनी गलती को छिपाना नहीं चाहिए, बड़ों को ज़रूर बताना चाहिए ताकि वो हमें सही गाइड कर सकें। तो आप गलती होने पर क्या करते हो लिखें, किसे बताते हो लिखें। बच्चों, इस एक्टिविटी को ज़रूर करना, आपको खूब मज़ा आएगा। है ना ये मज़ेदार? आपको अपने बारे में और अपनी फैमिली के बारे में सोचने का एक मौका मिल रहा है। जब आप इन बातों को सोचोगे तो आपको पता चलेगा कि हम अपने फैमिली मेम्बर्स से क्या-क्या सीखते हैं और हमारे फैमिली मेम्बर्स हमें सिखाने में किस तरह से मदद करते हैं। ये सारी बातें लिखकर एक सुंदर सी फ़ोटो खींचकर व्हाट्सएप ग्रुप में अपने टीचर को ज़रूर सेंड करें। इस वीडियो में इतना ही। Have a nice day.